हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे jcert class6 का मैथ प्रश्नावली 2.2 Part-9। Part-8 तक मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर दिया है। यदि आपने उस वीडियो को अभी तक ना देखे हो तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है। तो चलिए इस वीडियो में जो बचा हुआ क्वेश्चन है उसको करते हैं। क्वेश्चन 4 तक मैंने पिछले वीडियो में करा दिया है, ठीक है। तो इसमें देखिए हम लोग 5 नंबर का क्वेश्चन को करेंगे। इसमें कहता है एक दूध वाला किसी होटल में सुबह को 32 लीटर दूध देता है और शाम को 68 लीटर दूध देता है। यदि दूध का मूल्य 15 रुपया प्रति लीटर है तो दूध वाले को प्रतिदिन कितनी धनराशि प्राप्त होगी। तो इसमें देखिए फ्रेंड्स, कहता है एक दूध वाला है जो कि होटल में वो दूध देता है, जिसमें से वो सुबह 32 लीटर दूध देता है और शाम को 68 लीटर दूध देता है, ठीक है। और 1 लीटर दूध कितने में देता है, तो 15 रुपया प्रति लीटर के दर से वो दूध देता है। तो कहता है इसमें कि दूध वाले प्रतिदिन कितना धनराशि प्राप्त करता है, कितना पैसे वो लेके आता है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स इसका हल यहाँ से लिखिए। देखिए इसमें क्या लिखना है, सुबह और शाम कुल दूध की मात्रा, ठीक है। तो सुबह में देखिए कितना देता है, तो सुबह में 32 लीटर दूध देता है, तो यहाँ पर लिख दीजिए 32 लीटर। और फिर देखिए कहता है शाम को 68 लीटर दूध देता है, तो शाम को कितना देता है, तो 68 लीटर दूध वो देता है। तो टोटल कितना हो गया, ये हो गया 100 लीटर, है ना। अब देखिए यहाँ पर कहता है कि यदि दूध का मूल्य 15 रुपया प्रति लीटर है, तो देखिए यहाँ पर लिखना है आपको, चूँकि 1 लीटर दूध का मूल्य कितना है, तो यहाँ देखिए दिया हुआ है कितना, तो 15 रुपया, तो 15 रुपया लिख देना है। तो आपको यहाँ पर लिखना है 15 रुपया, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, चूँकि 1 लीटर दूध का दाम 15 रुपया है और हम लोग को निकालना कितना है, 100 लीटर दूध का दाम, ठीक है। तो क्या करेंगे यहाँ पर 15 में 100 से गुना कर देना है, ठीक है। तो गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 15 गुना 100 कितना हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा 1500 रुपया, ये हो गया। तो इसलिए दूध वालों को प्रतिदिन की प्राप्त धनराशि, मतलब वो प्रत्येक दिन कितना पैसे लेके जाता होगा, तो देखिए कितना जाता होगा, तो 1500 रुपया। तो यहाँ लिखना है रुपया 1500, ठीक है। ये हो गया इसका आंसर। तो आप इसे अपना कॉपी पर नोट कर लीजिए। फिर हम लोग अगला क्वेश्चन को देखेंगे। अब आगे हम लोग देखेंगे 6 नंबर का क्वेश्चन। इसमें कहता है किसी कक्षा में 20 लड़कियां और 15 लड़के हैं। एक दिव्यांग व्यक्ति को आर्थिक मदद के लिए प्रत्येक बच्चा 5 रुपया देता है, उस दिव्यांग व्यक्ति को कितनी राशि प्राप्त होगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एक कक्षा है, ठीक है, क्लास है, उसमें से कितना है, तो 20 लड़कियाँ हैं, ठीक है, और लड़के जो है ना 15 है, जिसमें से एक दिव्यांग व्यक्ति है, उसे आर्थिक मदद चाहिए, ठीक है, उसके लिए प्रत्येक बच्चा 5 रुपया करके देता है। तो कहता है उस दिव्यांग व्यक्ति को कितनी राशि प्राप्त होगी, मतलब सब मिलके अगर बच्चा 5 रुपया करके देगा तो उस दिव्यांग व्यक्ति के पास कितना पैसा हो जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स हल में सबसे पहले यहाँ पर लिखिए कक्षा में कुल लड़के और लड़कियों की संख्या। तो यहाँ पर देखिए 20 लड़कियाँ हैं और पंद्रह लड़के, तो दोनों को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे, पता चल जाएगा कितना टोटल लड़कियां और लड़के मतलब टोटल बच्चे कितने हैं। तो यहाँ पर लिखना है बीस प्लस पंद्रह, टोटल निकल के आ जाएगा यहाँ पर पैंतीस बच्चे, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर प्रत्येक बच्चा से प्राप्त राशि, मतलब प्रत्येक बच्चा से कितना लिया जा रहा है, पाँच रुपया करके लिया जा रहा है, तो यहाँ पर लिख दीजिए पाँच रुपया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दिव्यांग व्यक्ति को प्राप्त राशि, दिव्यांग व्यक्ति को जो पैसा ले रहा है उसको कितना पैसा मिलेगा, तो यहाँ पर लिख दीजिए पाँच रुपया करके लिया जा रहा है, और कितने बच्चों से लिया जा रहा है, तो पैंतीस बच्चों से लिया जा रहा है। तो इसको दोनों को गुना कर देंगे, तो इसको गुना कीजिए, पाँच पचे पच्चीस के पाँच हासिल दो, तीन पाँचे पंद्रह, पंद्रह और दो कितना हो गया, हो गया सत्रह। तो ये देखिए टोटल कितना हो गया, एक सौ पचहत्तर रुपया, ये हो गया इसका आंसर, ठीक है। उस दिव्यांग व्यक्ति को कितने पैसे मिलेंगे, तो एक सौ पचहत्तर रुपये उसको आर्थिक मदद के लिए मिलेंगे, ठीक है। ये हो गया आंसर, आप इसे नोट कर लीजिए अपना कॉपी पर। और फ्रेंड्स अगर आपको कहीं पर डाउट हो रहा है तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं उस डाउट को क्लियर करने का पूरी पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है सेवन नंबर, इसमें कहता है किसी गांव की जनसंख्या सोलह सौ है, यदि उस गांव में पाँच सौ नवासी पुरुष और चार सौ इक्कीस महिलाएं हैं तो बच्चों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स एक गांव है, ठीक है, उस गांव में टोटल जनसंख्या मतलब टोटल लोग जो है ना कितने हैं, सोलह सौ है, जिसमें से पुरुष जो है ना पाँच सौ नवासी है और महिलाएं चार सौ इक्कीस है। तो इसमें कहता है कि बच्चों की संख्या कितनी होगी, तो बच्चों की संख्या बताना है इसमें कितना होगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसका हल में लिख लीजिए आप, बच्चों की संख्या बराबर गांव की जनसंख्या माइनस पुरुषों की संख्या प्लस महिलाओं की संख्या। इसमें करना क्या है फ्रेंड्स, देखिए जो टोटल जनसंख्या है ना उसमें से क्या करेंगे, तो पुरुष का और महिला का जनसंख्या जोड़ के घटा देंगे, बस हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए टोटल जनसंख्या कितना है, तो टोटल जनसंख्या है सोलह सौ, ठीक है। अब इसमें से टोटल जनसंख्या मतलब गांव की जनसंख्या है, ठीक है, ये सोलह सौ है, लिख लिए हैं सोलह सौ। अब घटा देना है क्या चीज़, तो पुरुष की जनसंख्या मतलब पुरुष का संख्या और महिला की संख्या। तो इसमें देखिए पुरुष का संख्या कितना है पाँच सौ नवासी, तो यहाँ पर लिख लेना है पाँच सौ नवासी और फिर जोड़ देना है महिलाओं की संख्या, तो महिलाओं का कितना है तो चार सौ इक्कीस है, तो यहाँ पर लिख देना है चार सौ इक्कीस। अब ये दोनों को जोड़ लेना है और टोटल में से यहाँ पर घटा देना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए टोटल है सोलह सौ, इसमें से घटाना है, देखिए इसको जोड़ लेते हैं पहले, नौ और एक दस के जीरो हासिल एक, आठ दो दस हासिल एक, ग्यारह के एक हासिल एक, पाँच चार नौ हासिल एक दस। तो देखिए आ गया एक हज़ार दस। पुरुषों की संख्या और महिलाओं की संख्या कितना आ गया, एक हज़ार दस आ गया। तो यहाँ पर देखिए कुल जनसंख्या और यहाँ पर देखिए ये महिलाओं और पुरुषों की जनसंख्या, तो इसमें से हम लोग दोनों को माइनस कर देंगे, ये आ जाएगा आंसर, ठीक है। जीरो में जीरो घटाएंगे तो ये आ जाएगा जीरो। अब देखिए यहाँ जीरो में अब एक तो घटेगा नहीं, क्या करेंगे पहचान लेंगे, दस बनेगा, दस में से एक घटाएंगे तो आ जाएगा यहाँ से नौ।
अब देखिए यहाँ पर पाँच बचा, पाँच में कुछ नहीं घटाएंगे तो ये आ गया पाँच, और यहाँ पर देखिए एक से एक घटेगा तो ये जीरो आ जाएगा, मतलब यहाँ जीरो लिखना जरूरी नहीं है आगे में। तो पाँच सौ नब्बे ये हो गया क्या चीज़, तो ये हो गया आपका बच्चों की जनसंख्या, मतलब बच्चों की संख्या इतना है। कितना है, तो पाँच सौ नब्बे, उस गांव में पाँच सौ नब्बे बच्चे हैं, ठीक है। ये हो गया इसका आंसर, आप इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन की ओर। तो चलिए फ्रेंड्स अब आगे हम लोग देखेंगे एट नंबर का क्वेश्चन। इसमें कहता है देखिए रिक्त स्थानों को भरें। अब इसमें देखिए ए नंबर में कह रहा है छः सौ बत्तीस गुना जीरो, तो छः सौ बत्तीस में जीरो को गुना करेंगे तो कितना आएगा फ्रेंड्स, तो याद रखिएगा फ्रेंड्स किसी भी संख्या में जीरो से अगर गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो जीरो हो जाएगा। चाहे कितना बड़ी संख्या चाहे कितना छोटी संख्या रहे, उसमें अगर जीरो गुना कर देंगे तो हो जाएगा जीरो हो जाएगा, ठीक है। फिर आगे देखिए इसमें बी नंबर में कहता है तीन सौ पचहत्तर में जीरो घटाएंगे तो क्या आंसर आएगा। तो फ्रेंड्स याद रखिएगा कि किसी भी संख्या में जीरो को घटाएंगे तो बस क्या आएगा, तो वही संख्या रह जाएगा, जो संख्या से जीरो को घटाया जाता है वही संख्या रह जाएगा। फिर आगे देखिए सी नंबर, इसमें कहता है जीरो को भाग देंगे कितना, दस से, तो जीरो को फ्रेंड्स इसमें भाग देने का रहा है दस से भाग देना है, इसका मतलब क्या हुआ जीरो बट्टा दस, इसका वैल्यू क्या आता है, जीरो आता है, ठीक है। तो आप देख लीजिए ऐसे होता है इसका आंसर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा जीरो हो जाएगा, ठीक है। फिर आगे देखिए डी नंबर, डी नंबर में कहता है चार हज़ार तीन सौ बहत्तर को एक से भाग देना है। तो देखिए फ्रेंड्स चार हज़ार तीन सौ बहत्तर है ना, इसको भाग देना है एक से, तो ऐसे देखिए चार हज़ार तीन सौ बहत्तर को हम लोग बट्टा में एक लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसका बदले में हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं चार हज़ार तीन सौ बहत्तर, तो इसके नीचे में वन छुपा है, तो एक से भाग देंगे तो क्या आएगा, वही संख्या आ जाएगा। क्या आ जाएगा, तो वही संख्या आ जाएगा, एक से भाग देने पर वही संख्या आएगा, ठीक है। इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा चार हज़ार तीन सौ बहत्तर, किसी भी संख्या को एक से भाग देने पर वही संख्या आती है। फिर आगे हम लोग देखेंगे ई नंबर, इसमें देखिए कहता है कि दो सौ बाईस को एक से गुना करेंगे तो क्या होगा। तो देखिए किसी भी संख्या में एक से अगर गुना करेंगे ना तो वही संख्या आएगा फ्रेंड्स, जो संख्या होगा। तो दो सौ बाईस है, दो सौ बाईस को एक से गुना करेंगे तो वही संख्या आएगा। आगे हम लोग देखेंगे एफ नंबर, इसमें देखिए कहता है सात सौ अड़सठ में कौन सा ऐसा संख्या जोड़ेंगे कि सात सौ अड़सठ आ जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स सात सौ अड़सठ में क्या जोड़ेंगे कि सात सौ अड़सठ आ जाए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ जीरो जोड़ेंगे तो कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है, कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो सात सौ अड़सठ में जीरो को जोड़ने पर कितना आ रहा है, सात सौ अड़सठ आएगा। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर भर देंगे जीरो। फिर आगे देखिए जी नंबर, तो फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें देखिए लेफ्ट साइड में निन्यानवे, राइट साइड में निन्यानवे। फिर देखिए यहाँ पर लेफ्ट साइड चालीस,
तो राइट साइड चालीस नहीं है।
उसका मतलब क्या होगा फ्रेंड्स, यहाँ पर चालीस हो जाएगा, ठीक है। दोनों तरफ बराबर है ना, तो बराबर करना है। इधर निन्यानवे है तो इधर भी तो निन्यानवे है, लेकिन यहाँ पर देखिए चालीस नहीं था, इधर चालीस था, तो यहाँ पर चालीस भरा जाएगा, ठीक है। आप इसे देख लीजिए, नोट कर लीजिए अपना कॉपी पर। फिर आगे हम लोग देखेंगे एच नंबर, इसमें देखिए कहता है 735 को गुना करेंगे दो सौ पैंसठ के साथ, और फिर देखिए राइट साइड में दो सौ पैंसठ है, लेकिन यहाँ गायब है कौन, सात सौ पैंतीस गायब है, मतलब दोनों तरफ बराबर करना है ना। तो यहाँ पर देखिए क्या भरा जाएगा, तो सात सौ यहाँ पर पैंतीस भरा जाएगा। ये हो गया इसका आंसर। आगे अब हम लोग देखेंगे नाइन नंबर का क्वेश्चन, छप्पन प्लस तैंतीस प्लस चौवालीस मान को दो तरीके से ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो संख्या दिया हुआ है इसको दो तरीके से इसका मान निकालना है, तो चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं। तो देखिए इसमें पहला क्या था, तो छप्पन है, दूसरा संख्या देखिए तैंतीस है, और फिर देखिए चवालीस है। तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, देखिए तो यहाँ पर हम लोग इसमें ऐसे कर सकते हैं, छप्पन को और तैंतीस को एक साथ कर लेते हैं और चवालीस को छोड़ देते हैं। देखिए उसी तरह यहाँ पर देखिए राइट साइड में भी छप्पन प्लस तैंतीस और प्लस में इधर चवालीस है। अब देखिए छप्पन को इस बार छोड़ देंगे और यहाँ पर देखिए तैंतीस और चवालीस को एक साथ में ले लेंगे, ठीक है। अब देखिए इसको अलग तरीके से सॉल्व करेंगे और इधर भी अलग तरीके से सॉल्व करेंगे, दोनों तरफ लेफ्ट साइड अलग राइट साइड अलग। देखते हैं किधर आंसर आता है कम या फिर ज़्यादा या फिर बराबर आता है। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले ब्रैकेट का सॉल्व करेंगे, तो ब्रैकेट में देखिए क्या है, तो छः और तीन नौ हो जाएगा यहाँ पर। फिर देखिए पाँच तीन आठ है, ये आठ आ गया। अब देखिए बाहर में कौन था, तो बाहर में चवालीस है। अब देखिए फिर आगे हम लोग हल करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, नौ और इधर चार तेरह हो गया, हासिल एक आठ चार बारह, हासिल एक तेरह। देखिए यहाँ पर एक सौ तैंतीस निकल के आ गया। अब हम लोग राइट साइड करेंगे, देखिए यहाँ पर छप्पन है तो छप्पन को बाहर में है तो बाहर में जैसा तैसा लिख देंगे। अब इसको जोड़ लेंगे पहले ब्रैकेट वाला, चार तीन सात और फिर इधर चार तीन सात, सतहत्तर आ गया। अब इसको भी जोड़ देंगे तो सात छः कितना हो गया तेरह, हासिल एक, इधर सात पाँच बारह, हासिल एक तेरह। देखिए दोनों तरफ क्या आया, बराबर आया, इधर भी बराबर एक सौ तैंतीस, इधर भी बराबर एक सौ तैंतीस, दोनों तरफ एक जैसा आया। तो इसको दो तरीके से सॉल्व करने के लिए कहा था, दो तरीके से मान निकालने का था, तो इसको दो तरीके से निकाल दिए। तो आप अपना कॉपी पर इसे नोट कर लीजिए, फिर हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब आगे हम लोग देखेंगे टेन नंबर का क्वेश्चन। इसमें देखिए कहता है निम्नलिखित में पूर्ण संख्याओं के किस गुण का उपयोग किया गया है। तो ए नंबर में देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए गुना में सब है, सब क्या चीज़ में है, ये सब गुना में है और गुना में है, लेकिन संख्या सब क्या है, तो क्रम इसका चेंज किया हुआ है, मतलब बदला हुआ है, मतलब एक दूसरे से इधर उधर आगे पीछे कर दिया है। पहले यहाँ देखिए दो उन्नीस पचास था, अब यहाँ देखिए दो पचास उन्नीस कर दिया, मतलब इसका क्रम को इधर उधर कर दिया है, आगे पीछे कर दिया है। तो यहाँ पर किसमें क्रम इधर उधर हुआ है, तो गुना में, इसलिए फ्रेंड्स इसका आंसर क्या हो जाएगा, गुणन का क्रम विनिमय, ठीक है। आप इसे नोट कर लीजिए। फिर हम लोग आगे देखेंगे, आगे बी नंबर देखेंगे हम लोग। बी नंबर देखिए पैंतीस प्लस एक सौ निन्यानवे, फिर देखिए राइट साइड में एक सौ निन्यानवे प्लस पैंतीस, तो इसको भी क्रम विनिमय किया हुआ है, लेकिन किसमें किया है, तो इसमें प्लस में, यहाँ पर गुना में किया था, इसमें प्लस में, ठीक है, मतलब ये गुणन में, ये पहला वाला था ये गुणन में, तो गुणन का क्रम विनिमय। यहाँ देखिए योग है, प्लस को हम लोग योग बोलते हैं, ठीक है, तो ये योग का क्रम विनिमय होगा, तो ये योग का क्रम विनिमय, यहाँ प्लस में इधर उधर किया, देखिए प्लस इधर भी प्लस, यहाँ पर देखिए पैंतीस प्लस एक सौ निन्यानवे और यहाँ पर देखिए एक सौ निन्यानवे प्लस पैंतीस किया हुआ है, आगे पीछे किया हुआ है, ठीक है, तो ये गुणन का था और ये योग होगा। आप इसे नोट कर लीजिए। फिर आगे हम लोग सी नंबर देखेंगे। इसमें देखिए निन्यानवे को जीरो के साथ जोड़ दिया है, फिर देखिए राइट साइड में जीरो को निन्यानवे के साथ जोड़ दिया है, तो उसका वैल्यू क्या आया है, निन्यानवे। मतलब किसी भी संख्या को अगर हम लोग जीरो के साथ जोड़ते हैं तो वही संख्या आता है, या फिर जीरो को किसी भी संख्या के साथ जोड़ेंगे तो फिर भी वही संख्या आएगा। तो इस नियम को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, इस नियम को हम लोग बोलेंगे योज्य तत्समक कहेंगे। योज्य तत्समक के अनुसार ही ये होता है कि किसी भी संख्या को जीरो के साथ जोड़िए या फिर जीरो को किसी भी संख्या के साथ जोड़िए तो वही संख्या आता है। ये योज्य तत्समक के अनुसार होता है, योज्य तत्समक के नियम से होता है। तो आप इसे नोट कर लीजिए अपना कॉपी पर। फिर आगे का क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। आगे है डी नंबर 527 को, ओ यहाँ पर थोड़ा सा गलत हो गया है, यहाँ प्लस नहीं होगा, यहाँ पर गुना चिन्ह होगा। 527 को एक के साथ गुना किया है और राइट साइड में देखिए एक को 527 के साथ गुना किया है, तो आया कितना, वही संख्या। मतलब किसी भी संख्या को एक से गुना करेंगे तो वही संख्या, या फिर एक को किसी भी संख्या से गुना करेंगे तो वही संख्या प्राप्त होगा। तो इस नियम को हम लोग क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, इस नियम को बोलेंगे हम लोग गुणन का क्रम विनिमय। गुना में क्रम विनिमय किया गया, मतलब क्रम को इधर उधर किया है। देखिए 527 को पहले एक के साथ गुना किया है, फिर एक को 527 के साथ गुना किया है। यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, यहाँ पर प्लस नहीं होगा, यहाँ पर इंटू होगा, ठीक है, मतलब गुना का चिन्ह होगा। तो यहाँ पर देखिए 527 को एक के साथ गुना किए हैं, फिर एक को 527 के साथ गुना किए हैं, तो क्रम को बदल दिए हैं, तो ये क्या हो गया, ये गुणन का क्रम विनिमय हो गया, ठीक है। आप इसे नोट कर लीजिए, ये हो गया आंसर। फिर आगे हम लोग देखेंगे ई नंबर, इसमें देखिए कहता है पचहत्तर प्लस एक हज़ार पाँच, इसको ब्रैकेट में रखा है। फिर देखिए इधर प्लस पच्चीस है। अब राइट साइड में देखिए पचहत्तर प्लस, फिर ब्रैकेट में देखिए एक सौ पाँच प्लस पच्चीस, ब्रैकेट लगा हुआ है, ये है साहचर्य, तो ये हो गया साहचर्य नियम, ठीक है। इसका आंसर लिख लीजिए, ये हो गया साहचर्य नियम। फिर आगे हम लोग देखेंगे, आगे एफ नंबर देखेंगे, इसमें देखिए दिया है 738 को गुना किया है 100 प्लस चार के साथ। मतलब देखिए सबसे पहले 738 को क्या किया है, 100 के साथ गुना किया है, फिर देखिए 738 को 4 के साथ गुना किया है और बीच में क्या किया है, तो बीच में जोड़ का चिन्ह दिया है, मतलब बांट दिया है। पहले क्या किया, 738 को 100 के साथ गुना किया, फिर प्लस किया, फिर 738 को 4 के साथ गुना किया, मतलब बांट दिया, बंटवारा कर दिया। बंटवारा करने का मतलब क्या है, तो वितरण करना, बंटवारा का मतलब वितरण करना, ठीक है। तो ये नियम जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, तो वितरण नियम हो जाएगा। तो आप इसे अपना कॉपी पर नोट कर लीजिए। तो इस तरह से आज हम लोग इस वीडियो में प्रश्नावली 2.2 को पूरा कंप्लीट किए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि उसे भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you for watching my video.